बांगलादेश ने पहली बार स्रीलंका के खिलाफ ODI सीरीज जीत लिया है after winning the second ODI on May 25th by 103 runs. इस सीरीज विन के पीछे मुश्विकुर रहीम का बहुत बड़ा योगदान रहा. पहले मैच में रहीम मेड 84, तमीम इकबाल के साथ 50 partnership और मेहमुदुला के साथ 109 runs का partnership के बाद, रहीम इंशॉट बांगलादेश एंड़ अप विद डीसेंट टोटल. मेडी हसन और मुस्तफिजूर रह्मान ने उनके बीच साथ विकेट निकाले और स्री लंका को 224 पर ओल आउट कर दिये. दूसरे मैच में तमीम इकबाल और शकिबल हसन के cheaply out होने के बाद, इट वस अप टुर रहीम तो होल्ड दी इनिंग्स तोगेदर. उन्होंने 127 बॉल्स में 125 रंस मारे और अपने टीम को 250 के करीब पहुचा है. Once again, मेडी हसन और मुस्तफिजूर ने अच्छी बोलिंग की और rain interruptions के बाद, बांगलादेश वन दे मैच पाई 103 रंस थैंक्स तो दॉक्वर्थ लूइस सिस्टम. मुश्विकुर रहीम दोनों मैचेस में man of the match रहे और without a doubt बांगलादेश के stand-out player रहे. In fact, in August 2006, जब 16 साल के उमर में उन्होंने ODI डेब्यू की, तब से रहीम has been an integral part of बांगलादेश's success. उनके diminutive stature और behind the stumps antics के वज़े से मुश्विकुर रहीम को काफी ट्रोल किया जाता है. IPL auction में अंसोल रहने पर भी social media पर लोग रहीम को ट्रोल करने से कत्राते नहीं. But रहीम has not let any of it bother him and national team के लिए runs बनाते चले गए. 226 matches में रहीम ने 8 centuries मारे है and he has 40 half centuries to his name. 2014 से बांगलादेश के सबसे consistent batsman में से एक रहे है. इन 7 सालों में 104 matches खेले है और उनका average 50 के करीब है. Almost 13 points higher than his career average. रहीम international cricket में boundary hitter जैसे तो नहीं जाने जाते. उनका ODI career strike rate 79.22 है और T20Is में 120. लेकिन he is more of an accumulator. शुरुआत slow करते हैं, quite happy to push the singles and twos. शायद इसी वज़े से रहीम flies under the radar और उन्हें उतना credit नहीं मिलता जितना उन्हें मिलना चाहिए. बांगलादेश टीम में होने के नाते रहीम ज्यादा तर desperate situations में batting करने आते हैं, जिसमें उन्हें rebuild करना होता है. ये जानते हुए कि उनके बाद आने वाले batsmen इतने consistent नहीं है, मुश्विकुर रहीम पूरी innings batting करने की जिम्मेदारी के साथ खेलते हैं. उन्होंने अपने अंदाज में 6,553 runs मा रहे हैं, और बांगलादेश को इतने opportunities तो नहीं मिलते हैं to play against the better teams, लेकिन जब भी मौका मिलता है, मुश्विकुर रहीम इंप्रेस कर जाते हैं और अब social media पे भी इन पे praises शावर कर रहे हैं. He is underrated, लेकिन he is one of Bangladesh's greatest batsmen.